हे फ्रेंड्स, वेलकम. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सभी स्वस्थ होंगे। आज की रीडिंग है लियो के लिए, सिंह राशि के लोगों के लिए, कि आपके पर्सन आपको लेकर क्या सोच रहे हैं, क्या फील कर रहे हैं, उनका नेक्स्ट एक्शन क्या हो सकता है, कब तक हो सकता है। लियो और सिंह राशि से आप लोग सन, मून, वीनस, राइजिंग किसी भी तरह से कनेक्टेड होते हैं तो ये रीडिंग आप चेक कर सकते हैं, ये आपके लिए हेल्पफुल हो सकती है। timeless है तो जब भी देखेंगे तभी रेजोनेट करेगी, लेकिन साथ ही में जनरल है तो ज़रूरी नहीं है सभी से रेजोनेट करे। अगर आपसे करे तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर से करें। So without wasting much time let start. Check करते हैं आपके पर्सन आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, क्या फील कर रहे हैं, क्या उनका नेक्स्ट एक्शन होगा, आपके लिए क्या गाइडेंस है। ठीक है, मैंने चार कार्ड्स निकाले हैं। अब हम चेक करने वाले हैं वो क्या महसूस कर रहे हैं, क्या फील कर रहे हैं, क्या सोच रहे हैं। ओ my goodness, Gemini, Libra, Aquarius, Cancer, Pisces, Scorpio की एनर्जीज प्रोमिनेंट हो सकती है, टॉरस की एनर्जी प्रोमिनेंट हो सकती है। यहाँ पे मैं देख रही हूँ fourteen number, five number, twenty three number, four number, thirteen, thirty one and twenty two numbers आपके लिए प्रोमिनेंट हो सकते हैं। जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस की एनर्जी प्रोमिनेंट है यहाँ पर। आपके पर्सन इस टाइम अगर आप लोग नो कॉन्टैक्ट में हैं तो आपसे कॉन्टैक्ट में आना चाहते हैं और चीज़ों को दोबारा से रीस्टार्ट करना चाहते हैं। और अगर आप कॉन्टैक्ट में हैं और ढंग से बात नहीं हो रही है, या फिर ऐसी भी पॉसिबिलिटी है कि आप में से कुछ लोगों का हाल फिलहाल में उनसे कुछ आर्ग्यूमेंट हुआ हो, झगड़ा हुआ हो, जिसकी वजह से वो थोड़े गुस्से में हों, लेकिन उन्हें ना प्रेजेंट में कुछ भी चल रहा हो, प्रेजेंट में कुछ भी चल रहा हो आपके बीच में, नो मैटर, उनको लगता है कि थोड़ा सा धैर्य रखने के बाद फ्यूचर में सब कुछ बैलेंस हो जाएगा, ठीक हो जाएगा और आपके रिश्ते में ग्रोथ होगी, अबंडेंस होगी और डिवाइन की ब्लेसिंग्स होंगी। तो प्रेजेंट पे आपके रिश्ते में जो भी चल रहा है, नो मैटर, फ्यूचर के लिए आपके पर्सन बहुत पॉजिटिव हैं, ऑप्टिमिस्टिक हैं, बैलेंस हैं और धैर्य धीरज रखे हुए हैं। इनका next move आपको लेकर क्या हो सकता है? बहुत ही फास्ट एक्शन आपकी तरफ आता हुआ दिखाई दे रहा है। ये एक्शन कम्युनिकेशन का हो सकता है या फिर हो सकता है ये आपसे मिलें और आपके साथ मिलकर डेट फिक्स करें। ठीक है, ऐसी पॉसिबिलिटी रहेगी। ओके, कई लोगों के लिए one nineteen, twenty eight, ten number important हो सकते हैं, twelve, twenty one, thirty and three number भी प्रोमिनेंट हो सकते हैं। और ये एक्शन आपको मिल सकता है फोर डेज या फोर वीक्स में। आपके लिए क्या गाइडेंस है? The hanged man, the hanged man twelve number again आ गया, जो कि मैंने ऑलरेडी बोला कि आपके लिए प्रोमिनेंट हो सकता है। हैंग्ड मैन इज इम्प्लाइंग कि डिवाइन आपको कह रही है कि अगर आप पूरा दिन एक ही चीज़ सोच सोच के अपना दिमाग ख़राब कर रहे हैं तो आप उस एनर्जी से बाहर निकलिए और अपनी लाइफ में इस टाइम प्रेजेंट सिचुएशन में बहुत कुछ करने को है, उन चीज़ों को करें और इन इन सिचुएशंस को फ्यूचर पे छोड़ दें। डेफिनेटली फ्यूचर में ये सब तो होगा ही, लेकिन प्रेजेंट में आपको स्टक नहीं रहना, इस तरह से उल्टे लटके नहीं रहना, ट्वेंटी फोर इंटू सेवन एक ही टॉपिक को नहीं सोचना, अपनी लाइफ में बचे हुए कामों को करो और लाइफ में आगे बढ़ो, लाइफ का एंजॉय करो। ठीक है, और अपनी नॉलेज, अपनी विजडम से कोई भी डिसीज़न लो।
किसी के मैनिपुलेशन में आके कोई डिसीज़न मत लो, ठीक है? और हर एक रिश्ते को मौका दो और विद टाइम अगर आपको लगे कि चीज़ें सही जा रही हैं तो ही आगे बढ़ो, अदरवाइज़ मत बढ़ो। तो ये डिवाइन की कुछ गाइडेंस थी जो कि अलग अलग लोगों से अलग अलग तरीके से रेजोनेट होंगी। आई होप कि ये रीडिंग आपसे रेजोनेट हुई होगी। अगर हुई है तो please do like, share and comment. Thank you so much for watching. May God bless you. Take care.